हाय, मैं saurabh r shinde। आज हम देखने वाले हैं m.com part 2 के सेमेस्टर थर्ड के financial accounting, advance financial account में से फॉरेन कन्वर्जन। ठीक है, आपको पता है हमारा ये चैप्टर चल रहा है। ये अभी हम नेक्स्ट वाला प्रैक्टिकल एग्जांपल देख रहे हैं। ये फोर्थ नंबर वाला देखिए आप, ये आप देख सकते हैं ध्यान से कि यहाँ पे अप्रैल 2008 को university of mumbai में ये पूछा गया था। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो अभी वीडियो में ले रहा हूँ, ये लेक्चर चल रहा है, ये रेगुलर स्टूडेंट के लिए भी है और idol स्टूडेंट के लिए भी हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है, ध्यान से देखना। देखिए ये जो प्रॉब्लम है आप ध्यान से देखेंगे तो C D L M company है, has a head office at Mumbai. उसका हेड ऑफिस कहाँ पे है? मुंबई में है। और उसकी ब्रांच वो कहाँ पे है? यूएसए में, बोस्टन में है, यूएसए में। ठीक है, हाँ। उसके बाद उन्होंने ट्रायल बैलेंस ब्रांच का ये आपको दिया हुआ है। अभी ये ट्रायल बैलेंस आपने देखा तो ये डॉलर में है। अभी इंडिया की कंपनी है तो उसका जो कोई भी हिसाब रहेगा वो रुपीज़ में रहेगा। सो हम, हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे डॉलर को कन्वर्ट रुपीज़ में करना पड़ेगा, बराबर ना। कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये हम आगे देखने वाले हैं। तो ये पहले देखिए, ये पूरा ट्रायल बैलेंस, ये पूरा क्या है, ट्रायल बैलेंस है। ठीक है, ये डेबिट अमाउंट है और ये क्रेडिट अमाउंट है। कुछ एडजस्टमेंट उन्होंने दे दिया है क्या, देखते हैं हम। ठीक है, देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पे branch account head office shows debit balance. ये देखिए, ये ब्रांच अकाउंट का जो बैलेंस है, मतलब हेड ऑफिस का बैलेंस है ब्रांच अकाउंट में, उसकी अमाउंट उन्होंने रुपीस में दे दी है। ऊपर आप जाएंगे ट्रायल बैलेंस में, यहाँ पे देखिए आप ध्यान से फर्स्ट वाला आइटम देखिए, ये वाला देखिए, ये का कैसा है, ये डॉलर में है, उसकी अमाउंट उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे रुपीस में कन्वर्ट किया हमको दे दिया है। सो हमको ये कन्वर्ट करना नहीं पड़ेगा क्योंकि ये एडजस्टमेंट में ऑलरेडी उन्होंने ये गिवन है हमको ये अमाउंट रुपीस में। ठीक है, आपका एक सवाल आपको दिमाग में आ रहा होगा कि सर यहाँ पे तो क्रेडिट लिखा हुआ है और यहाँ पे डेबिट बैलेंस है। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, ये, ये जो क्वेरी है हर एक स्टूडेंट को आती है। देखिए कैसा होता है, आप सोचिए ना, हेड ऑफिस के यहाँ पे जो बैलेंस रहेगा और ब्रांच के अकाउंट में जो बैलेंस रहेगा, अगर ब्रांच में वो क्रेडिट में दिखा रहा है, वो हेड ऑफिस में डेबिट में दिखा रहा होगा, बराबर कि नहीं। तो हेड ऑफिस के जो हेड ऑफिस देखिए, branch account shows in head office, मतलब हेड ऑफिस के अकाउंट में ये शोज कर रहा है डेबिट में five lakh eighty four thousand five hundred, समझ में आ रहा है ना। सो बराबर है वो, ये डेबिट यहाँ पे क्रेडिट है तो हेड ऑफिस में डेबिट होगा, इसलिए बाकी कुछ नहीं, यही अमाउंट है इस या हमें यहाँ पे उन्होंने कन्वर्ट करके दे दिया है। ठीक है, चलो अभी भी आपको कुछ सवाल है, मतलब ये मैं क्या बोला समझ में नहीं आ रहा है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये गुड्स रिसीव भी देखिए आप यहाँ पे देखिए, गुड्स रिसीव ये डेबिट में है, यहाँ पे डॉलर में है। तो यही एडजस्टमेंट देखिए आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे उन्होंने ये देखिए ये अमाउंट दिया five lakh fifty fifty six thousand eight hundred, ठीक है। यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस लिखा हुआ, क्यों? क्योंकि ये हेड ऑफिस में क्रेडिट साइड में दिखेगा और ब्रांच में ये डेबिट में, क्योंकि ये गुड्स कहाँ से मिला है ब्रांच को, हेड ऑफिस से मिला है। सो ब्रांच के डेबिट साइड में आएगा और हेड ऑफिस से जाएगा ना ब्रांच में तो हेड ऑफिस के क्रेडिट साइड में आएगा। यही इसकी ही ये अमाउंट है रुपीस में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये एडजस्टमेंट देखेंगे हम। उसके बाद हमको उन्होंने सेकेंड वाले एडजस्टमेंट दे दी है कि प्लांट एंड मशीनरी। ये देखिए ये सब डेट वगैरह है ना, ये सब डेप्रिसिएशन की एडजस्टमेंट है। ये अच्छी तरह से हम देखेंगे कैसे इसको सॉल्व करना है, खाली अभी पूरा प्रॉब्लम देख लेते हैं अच्छे से। देखिए आगे बढ़ते हैं, बढ़ेंगे तो देखिए आप यहाँ पे सेम है प्लांट एंड मशीनरी वगैरह, मतलब ये डिप्रिसिएशन का है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद देखिए आप, ये देखिए आप यहाँ पे उन्होंने आपको क्लोजिंग स्टॉक के एडजस्टमेंट दिए, ये लगभग फोर्थ नंबर के एडजस्टमेंट है क्लोजिंग स्टॉक। उसके बाद उन्होंने रेट हमको दिया है, मतलब ओपनिंग रेट है forty three point fifty rupees per dollar. उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए थोड़ा इंटरेस्टिंग है, क्या इंटरेस्टिंग है, थोड़ा अलग है, ध्यान से देखिए आप। ये देखिए hundred rupees US dollar to, इसका मतलब क्या है आप बोलिए प्लीज़ बताइए मुझे आप, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या होता है कि दो डॉलर के हंड्रेड रुपीज़, सो वन डॉलर के कितना होगा, बोलिए बोलिए कितना होगा, फिफ्टी रुपीज़, बराबर कि नहीं, fifty rupees is equal to one dollar, समझ में आ रहा है ना। हंड्रेड रुपीज़ अगर दो डॉलर को है तो एक डॉलर को फिफ्टी रुपीज़, ये थोड़ा सा अलग दिया है, फिफ्टी यहाँ पे आंसर आपका आ जाएगा क्लोजिंग का। ये ओपनिंग का बराबर है फोर्टी थ्री पॉइंट फिफ्टी, क्लोजिंग का कितना है फिफ्टी, और एवरेज का उन्होंने दे, दे दिया है। दे, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं एवरेज का कितना है यहाँ पे फोर्टी फाइव पॉइंट फिफ्टी, ये रेट है कन्वर्ट करने के लिए। आपने अगर ये पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हैं ना तो मैं आपको बताना चाहूँगा इससे पहले वाले मतलब जो बेसिक से हमने स्टार्ट किया ये टॉपिक, वो सब वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वो पहले आप देख लीजिएगा, अच्छी तरह से स्टडी कर लीजिएगा, उसके बाद ये वीडियो देखें आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी आप ये आप सॉल्व करने वाले थोड़ा अलग अलग तरीके से सॉल्व करने वाले, मतलब क्या वही है, मेथड तो अलग नहीं है, लेकिन आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये उन्होंने कन्वर्ट किया हुआ है, यहाँ पे डायरेक्टली जो अमाउंट रुपीज़ में है वो उन्होंने लिख दिए थे। यहाँ पे हम पहले निकालते थे ना दो कॉलम, पहले डॉलर में लिखते थे और उसको कन्वर्ट कर, यहाँ पे रेट लिखते थे और उसको कन्वर्ट करते थे, ये उन्होंने स्किप कर दिया है, चलेगा कुछ प्रॉब्लम नहीं, ऐसे भी कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे देखिए आप ये वर्टिकल में पी एन एल अकाउंट वर्टिकल में लिखा है, डेबिट क्रेडिट वगैरह यहाँ पे नहीं लिखा है, ठीक है। इस तरह से कैसे सॉल्व करते ये मैं आपको आज बताने वाला हूँ, ठीक है। ऐसा कंपलसरी नहीं है, आप रेगुलर जैसे कि हमने पिछला वाला वीडियो देखा था वहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा आपको किस तरह से मैं बोल रहा हूँ। ये देखिए इस तरह से आप ये देखिए ध्यान से देखिए, ये ट्रायल बैलेंस हमने कन्वर्ट किया था, पहले तो रुपीज़ में यहाँ पे लिख दिया था, बराबर नहीं, पौंड में, और उसको कन्वर्ट हमने रुपीज़ में किया था। अभी हमने क्या किया, यहाँ पे ये दो कॉलम्स कीप कर रहे हैं हम इस प्रॉब्लम में, ठीक है। और यहाँ पे देखिए पिछले वाले प्रॉब्लम में हमने क्या किया था, ये ऐसा रेगुलर हम trading P N L balance sheet निकाल देते ना, ऐसे निकाला था, ठीक है। अब हम वर्टिकल में निकाल लेंगे, ठीक है। समझ समझ जाएगा आपको, डोंट वरी। देखिए पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये ट्रायल बैलेंस, इसको हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा रुपीज़ में। ये डॉलर में है ना, तो इसको हमको क्या करना पड़ेगा, रुपीज़ में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको पता होगा कि हम हर एक, ये देखिए आप हर एक आइटम को अलग रेट से, मतलब जो अभी हमने यहाँ पे एडजस्टमेंट में रेट देखे थे ओपनिंग, ये देखिए ये ओपनिंग था, ये क्लोजिंग था 50 और ये एवरेज था। ये रेट यूज़ करके हम कन्वर्ट करते हैं। तो आपको पता होगा, हम मैंने अच्छी तरह से आपको पिछले कुछ वीडियो में अच्छी तरह से समझाया है, फिर से समझाने की कोशिश करूंगा, ध्यान से देखिए आप। आपको पता है कि ये वाली अमाउंट ऑलरेडी गिवन है यहाँ पे, अभी हमने देखा ये गुड्स वाली भी यहाँ पे देखिए आप ऑलरेडी गिवन है। सो इनको कन्वर्ट करना मतलब यही अमाउंट उठा के आपको वहाँ पे लिख देना है, बराबर। परचेस सेल्स, एक मैं बात फिर से आपको बताना चाहूँगा कि जो कोई भी आइटम, मतलब जो हमारा ट्रेडिंग या पीएनएल के जो कोई भी एक्सपेंसेस है या इनकम्स है, इनको हम एवरेज रेट अप्लाई करते हैं। कौन सा रेट अप्लाई करते हैं? एवरेज। सो इस परचेस और सेल को भी हम कौन सा रेट अप्लाई करेंगे? एवरेज, ठीक है। एवरेज रेट क्या है हम नीचे देख लेंगे एडजस्टमेंट में। उसके बाद ओपनिंग स्टॉक के लिए हम कौन सा रेट अप्लाई करते हैं? ओपनिंग रेट। उसके बाद फिक्स सेट के लिए एक स्पेसिफिक एडजस्टमेंट, अभी हमने देखा कि स्पेसिफिक एडजस्टमेंट है उसके हिसाब से हम रेट अप्लाई करेंगे। ये प्लांट एंड मशीन और फर्नीचर के लिए वो भी हम रेट देख लेंगे। इससे हम फिलहाल यहाँ पे फिक्स असेट रेट लिख देते हैं। उसके बाद कैश, जो कोई भी करंट एसेट और करंट लाइबिलिटीज आपकी रहती है उनको हम क्लोजिंग रेट अप्लाई करते हैं। कौन सा रेट करते हैं? क्लोजिंग रेट। सो कैश और बैंक बैलेंस को हम क्लोजिंग रेट अप्लाई करेंगे। उसके बाद अभी मैंने आपको बताया कि जो कोई भी पीएनएल में आपके एक्सपेंसेस हो या इनकम हो उनको एवरेज रेट, मतलब ये सैलरी है, रेंट है, टैक्सेस है, इनको कौन सा रेट? एवरेज रेट अप्लीकेबल होगा। उसके बाद अब देखिए डेटर्स और creditors, current liabilities, current asset है, इनको क्लोजिंग रेट। उसके बाद देखिए प्रिंटिंग है, स्टेशनरी, पोस्टेज, टेलीग्राम, कैरीज है, इंटरेस्ट और लीगल एक्सपेंस, ये सब एक्सपेंसेस है ना, इनको एवरेज रेट। हाँ, ये मैंने अच्छी तरह से पहले और दूसरे वीडियो में अच्छी तरह से समझाया है। वहाँ पे जाके आप अगर ये पहली बार देख रहे हो, अभी भी समझ में नहीं आ रहा है ना, तो वो वीडियो आप जाके देखिए, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी आपको अच्छी तरह से वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम इनको रेट अप्लाई करते हैं। अभी इसको हम कन्वर्ट करते हैं। अभी आपको ये मैं दिखाना चाहूँगा, देखिए आप यहाँ पे है, अभी मैंने बताया ना आपको ये ओपनिंग रेट है और ये हंड्रेड है ना टू डॉलर के लिए, मतलब फिफ्टी ये क्लोजिंग रेट है और ये फोर्टी फाइव पॉइंट फिफ्टी कौन सा रेट है, एवरेज रेट है। हाँ, इसके हिसाब से हमने क्या किया, यहाँ पे कन्वर्ट किया। अभी हमने देखा ना किसको कौन सा रेट अप्लाई होता है, वो यहाँ पे ले, जैसा ऊपर था ट्रायल बैलेंस ना वैसा ही हमने यहाँ पे सब नेम लिख दिए उसी सीक्वेंस से, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या किया, अभी हमने देखा कि हेड ऑफिस के लिए हमको अमाउंट ऑलरेडी गिवन थी, वो हमने क्रेडिट में लिख दी। गुड्स के लिए भी गिवन थी, वो भी यहाँ पे लिख दी। उसके बाद परचेस सेल्स के लिए कौन सा रेट हमने लिया है, कौन सा रेट लिया परचेस सेल के लिए, एवरेज रेट। सो ये एवरेज रेट था। हमने क्या किया, मल्टीप्लाई करने, मतलब क्या करना है क्या आपको कि यहाँ पे अब देख सकते हैं, यहाँ पे परचेस की अमाउंट है three lakh eighty seven thousand five one six, मतलब three lakh eighty seven thousand five hundred and sixteen. So इसको इंटू कितना रेट हमारा फोर्टी थ्री पॉइंट फिफ्टी था ना एवरेज रेट। देखेंगे फिर से, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना रेट है, बराबर नहीं फोर्टी फाइव पॉइंट फिफ्टी रेट है। सो इससे हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो हमको ये वाली अमाउंट मिल जाएगी। सेम सेल्स की अमाउंट को भी इससे मल्टीप्लाई करेंगे, हमको ये अमाउंट रुपीज़ में मिल जाएंगे, क्योंकि वो डॉलर में है, बराबर ना, एक डॉलर है, उसके हिसाब से हमने ये कन्वर्ट किया रुपीज़ में। उसके बाद देख सकते हो ओपनिंग को ओपनिंग रेट से हमने मल्टीप्लाई किया, ये मिल गया। इस तरह से आपको क्या करना है सभी, अभी ये जो है ना मशीनरी और फर्नीचर, ये मैं आपको बताना चाहूँगा, ये एडजस्टमेंट देखिए ध्यान से, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए plant and machinery acquired branch thirty first December one U S dollar equal to forty five, मतलब ये देखिए आप, जब प्लांट एंड मशीनरी एक्वायर हुई तभी रेट क्या था, वन डॉलर के लिए फोर्टी फाइव था, और जब फर्नीचर एक्वायर हुआ तो अब रेट क्या था, one hundred for equal two point five U S dollar. ये देखिए यहाँ पे भी इंटरेस्टिंग है, मतलब वन हंड्रेड मतलब सौ कि, किसके लिए, टू पॉइंट फिफ्टी के लिए, मतलब एक के लिए नहीं। सो हंड्रेड अपॉन टू पॉइंट फिफ्टी अगर आप करेंगे तो आपको, मुझे लगता है आपको रेट मिल जाएगा, आपको रेट मिलना चाहिए ट्वेंटी फाइव, ठीक है। सो फर्नीचर के लिए ट्वेंटी फाइव अप्लाई होगा और मशीनरी के लिए फोर्टी फाइव। देखेंगे, चलो नीचे देखते हैं हम, और उसकी वैल्यू इधर ऑलरेडी गिवन है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मशीनरी के लिए उन्होंने कितने अमाउंट है यहाँ पे आप देख सकते हैं thirty four thousand one twenty, furniture के लिए सिक्सटीन थ्री वन सिक्स, ठीक है। यही हमने कन्वर्ट यहाँ पे कर दिया है, देख सकते हैं आप रेट ध्यान से देखिए, मशीनरी के लिए फोर्टी फाइव और फर्नीचर के लिए फोर्टी आ रहा है, सॉरी आप कैलसी पे थोड़ा सा करके देखिए, बराबर फोर्टी आएगा, फोर्टी आएगा, सॉरी मेरा मिस्टेक था, ट्वेंटी फाइव नहीं फोर्टी आएगा, मतलब हंड्रेड अपॉन टू पॉइंट फाइव अगर आपने किया तो वो आपको फोर्टी मिल जाएगा, बराबर। सो ये फोर्टी मिल जाएगा, इसे मल्टीप्लाई करके आपको ये अमाउंट मिल जाएगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपको पता है कैश बैंक के लिए कौन सा रेट, क्लोजिंग रेट, ये क्लोजिंग कितना है, फिफ्टी है। सो मल्टीप्लाई करके अपने ये अमाउंट, इसी तरह से अपने सभी, सभी एक्सपेंसेस और जो कोई भी एसेट्स है, करंट एसेट्स वगैरह, इनको रेट अप्लाई करके अमाउंट ये निकाली। ये आपको तो अभी तक पता चलना ही चाहिए, ये, ये आपको आना ही चाहिए, ठीक है।
और दूसरी और इम्पोर्टेंट बात, बाद में आप क्या करते हैं, कौन सी मतलब डेबिट या क्रेडिट साइड ज़्यादा आ रही है, तो ये आप देखेंगे यहाँ पे तो क्रेडिट साइड की टोटल ज़्यादा आ रही है। सो जो डिफरेंस मिलेगा वो डेबिट में मिलेगा, क्रेडिट की टोटल करके डेबिट का माइनस करके जो डिफरेंस मिल रहा है हमको one lakh one thousand one thirty eight, so हमको उसको डिफरेंस इन फॉरेन एक्सचेंज ऐसा नाम देंगे। ठीक है, समझ में आ रहा है यहाँ तक? देखिए फिर से मैं कहना चाहूँगा, अगर ये पहली बार देख रहे हैं तो कुछ आपको डाउट्स हो गए, इसलिए मैं फिर से कहना चाहूँगा कि प्लीज़ वो पहले से फर्स्ट वीडियो से देखिए, आपको अच्छी तरह से ये समझ में आ जाएगा, इजीली समझ में आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद ये डिप्रिसिएशन का कुछ एडजस्टमेंट है, मतलब क्या कि आप ध्यान से अगर देखेंगे तो देखिए परसेंटेज तो गिवन है, मतलब 25% मशीनरी के लिए है, 10% फर्नीचर के लिए, ठीक है सर। लेकिन, लेकिन यहाँ पे उन्होंने जब मशीनरी लिया वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को लिया, हमारा क्लोज आपको पता है थर्टी फर्स्ट मार्च रहता है, तो जनवरी फरवरी मार्च, तो थ्री मंथ ही मशीनरी था हमारे पास थी, तो डिप्रिसिएशन भी थ्री मंथ का निकालना पड़ेगा। और फर्नीचर थर्टी जून को लिया, सो ये हमारे पास सिक्स मंथ था, बराबर कि नहीं? अगर आप सॉरी सिक्स मंथ नहीं, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, सो नाइन मंथ था फर्नीचर। ठीक है, सो उसके हिसाब से हमको डिप्रिसिएशन निकालना पड़ा, इसलिए एडजस्टमेंट ये ध्यान से देखिए आप, हमने क्या किया है यहाँ पे उनकी कॉस्ट लिख दी और उनसे रेट था उसे मल्टीप्लाई करके यहाँ पे रुपीज़ में हमने उनकी कॉस्ट निकाली। उसके बाद अभी मैंने जैसे कि मैंने आपको बताया ये थ्री मंथ के लिए और ये नाइन मंथ के लिए, ये इस अमाउंट पे, मतलब ये दिख रहे हैं ना आपको, ये fifteen lakh thirty five thousand four hundred पे हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाला थ्री मंथ के लिए। क्या आपको पता है ना कैसे निकालते आप? आप अभी m.com कर रहे हैं तो आपको पता होना ही चाहिए, नहीं तो मैं बताना चाहूँगा। देखिए आप कैसे करते हैं, fifteen lakh thirty five thousand four hundred into आप पहले तो ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल लीजिएगा कैलसी पे, और जो आंसर आपको मिल जाएगा उसको मल्टीप्लाई करें थ्री डिवाइड बाय ट्वेल्व करके, हाँ इंटू थ्री अपॉन ट्वेल्व करिए तो आपको ये अमाउंट मिल जाएगी। देखिए आप ninety five thousand nine six three. Same इस पे आपको टेन परसेंट निकालना है नाइन मंथ के लिए, सो आपको ये अमाउंट मिल जाएगी। ठीक है, इसी तरह से नाइन अपॉन ट्वेल्व कर, पहले टेन परसेंट निकालो, उसके बाद इंटू नाइन अपॉन ट्वेल्व अपने कैलसी पे किया तो आपको ये अमाउंट मिल जाएगी। ये हमने डिप्रिसिएशन निकाला, ठीक है, इधर तो समझ में आ गया। ठीक है, ये आपके, ये हमने ट्रायल बैलेंस निकाला कन्वर्ट करके और ये डिप्रिसिएशन। अभी आपको पता होगा कि हम टी वाई बी कॉम में आपने पढ़ा होगा वर्टिकल, आपने तो वर्टिकल ही सीखा है अभी पी एन एल वगैरह, बराबर ना, तो यही यहाँ पे अप्लाई करते हैं। आपको पता होगा पहले तो हम सेल्स यहाँ पे लिख देते हैं, जैसे कि ये, ये देखिए सेल्स हमने लिख दिया यहाँ पे, सेल्स की अमाउंट आपको ट्रायल बैलेंस में मिल जाएगी, अभी हमने कन्वर्ट करके निकाली है। उसके बाद लेस कॉस्ट ऑफ गुड्स, उसमें हम ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं, ओपनिंग स्टॉक भी वहाँ पे अमाउंट मिल जाएगी, परचेस की मिल जाएगी, बराबर, ये सब। और goods receive from head office जो अमाउंट है आप देख सकते हैं, जो डेबिट साइड में अमाउंट है वो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। ये तीनों अमाउंट यहाँ पे आप लिख देंगे। उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक की जो भी अमाउंट है वो आपको यहाँ पे नीचे एडजस्टमेंट में उन्होंने दे दी है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये देखिए, ये क्लोजिंग स्टॉक की अमाउंट है। इससे आपको ये जो क्लोजिंग स्टॉक का रेट था ना, 50 रेट है ना, इससे मल्टीप्लाई करके आपको अमाउंट निकालनी है क्लोजिंग स्टॉक की, और यहाँ पे लिख देनी है। ये देखिए आप यहाँ पे हमने लिख दिया। सो इसकी टोटल करके ये क्लोजिंग स्टॉक माइनस करके जो अमाउंट हमको मिल जाएगी वो ये रहेगी, उसे हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कहते हैं, ये आपको पता है। ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हम सेल्स से माइनस कर देंगे तो हमको ये ninety seven lakh twenty nine thousand nine hundred four ये आपको जीपी मतलब ग्रॉस प्रॉफिट मिल जाएगा। अभी ये ग्रॉस प्रॉफिट आपको मिल गया, उसके बाद ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, जो कोई भी सभी एक्सपेंसेस है आपको ट्रायल बैलेंस में ये सभी एक्सपेंसेस मिल जाएंगे। देखिए आप यहाँ पे कौन कौन से मिल जाएंगे, तो देखिए आप सैलरी है, ऑफिस रेंट है, टैक्सेस है, प्रिंटिंग स्टेशनरी, पोस्टेज है, कैरेज है, इंटरेस्ट है, लीगल एक्सपेंसेस, ये सभी एक्सपेंसेस उठा के यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंस में आपको लिख देने हैं। ठीक है, ये लिख देने हैं आपको यहाँ पे। और उसको और डेप्रिसिएशन अभी हमने यहाँ पे निकाला, अभी आपने देखा, ये देखिए आप, ये डेप्रिसिएशन की वैल्यू ये भी आपको यहाँ पे नीचे लिख देनी है। और जो जीपी था हमारा उस ये अमाउंट आपको मिल जाएगी और जीपी से इसको माइनस कर देना है। ये वाला जीपी की अमाउंट है ग्रॉस प्रॉफिट की, इससे इन जो एक्सपेंसेस की टोटल है ये इसको आपको माइनस कर देना है। ठीक है, सो आपको ये वाला एनपी मतलब नेट प्रॉफिट मिल जाएगा। इजी है कि नहीं? कुछ नहीं है। और पहले वाले प्रॉब्लम में हमने हॉरिजॉन्टल देखा था, मतलब डेबिट क्रेडिट वाला देखा था, अभी ये वर्टिकल में है। ठीक है, इस तरह से आपको ये एनपी मिल जाएगा, नेट प्रॉफिट मिल जाएगा। उसको उठा के आपको अभी बैलेंस शीट मिलाना है। बैलेंस शीट में पहले तो सोर्स ऑफ फंड लिखने का है, वहाँ पे आपको हेड ऑफिस का बैलेंस जो कोई अभी हमने क्रेडिट साइड में देखा था वो वाला मतलब फर्स्ट वाला आइटम है देखिए आप ट्रायल बैलेंस में, वो हमने यहाँ पे लिख दिया। उसमें हमने ये जो नेट प्रॉफिट हमको मिला है वो प्लस कर दिया, ऐड कर दिया, सो हमको ये टोटल मिल गया यहाँ पे। ठीक है सर, उसके बाद क्या करना है, देखिए इसके, इसके अलावा कोई भी लाइबिलिटी साइड में आपको दिखने, दिख नहीं रहा है मुझे यहाँ पे। देखिए आप ये ट्रायल बैलेंस में पूरा हमने ध्यान से अगर देखा तो यहाँ पे आप बोलेंगे सर दिख रहा है ना, कैसे दिख नहीं रहा है। यहाँ पे देखिए आप क्रेडिटर्स दिख रहा है, ये क्रेडिटर्स दिख रहा है, हम लिख सकते हैं वहाँ पे। तो नहीं देखिए आपको पता होगा वर्टिकल जो बैलेंस शीट रहती है ना, सो उसमें हम जो करंट एसेट करंट लायबिलिटीज रहते हैं वो एसेट के बाजू में ही लिखते हैं। दिक्कत आप कैसे लिखते हैं देखिए आप, ये यहाँ तो आपको समझ में आ गया। अभी हमने एप्लीकेशन ऑफ फंड यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे फिक्स एसेट लिख दिया, जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी, उसका डेप्रिसिएशन माइनस करके यहाँ पे आपको अमाउंट लेनी है। फर्नीचर का भी सेम डेप्रिसिएशन माइनस करके आपको यहाँ पे बाहर अमाउंट लेनी है। उसके बाद करंट एसेट, बाकी कुछ भी बचे एसेट्स है, current asset, stock, debtors, cash वगैरह, ये आपने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद करंट लायबिलिटीज जो अभी मैंने बोला आपको सिंडिकेटर्स, वो यहाँ पे आपने ले लिया।
सो करंट एसेट्स से करंट लायबिलिटीज माइनस आपने कर दिया तो आपको ये अमाउंट मिल गई और ये एसेट की टोटल अमाउंट है। इसको फाइनली आपने इसकी टोटल कर दी तो आपको ये twenty nine lakh thirty nine thousand seven hundred and seventy nine ये टोटल मिल जाएगी। जो कोई ये टोटल आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाली टोटल और ये लायबिलिटी साइड वाली टोटल सेम आनी चाहिए, तो आपका प्रॉब्लम कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, इस तरह से आपको अच्छी तरह से सॉल्व करना है। ठीक है, देखिए ये देखिए ध्यान से मैं धीरे धीरे ये स्क्रॉल करके आपको ये दिखाना चाहूँगा। इसकी जो पीडीएफ है वो हमारे पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप को आपको मिल जाएंगी। ठीक है, देखिए ध्यान से देखिए और अच्छी तरह से आप स्टॉप करके स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हैं इस सम का, नहीं तो आपको यूनिवर्सिटी के साइट में भी मिल जाएगा। ये 2008 का ये एग्जाम्पल है। ठीक है, इस तरह से अच्छी तरह से सॉल्व कर लेना। अगर कोई भी डाउट्स हो, कोई इम्प्रूवमेंट करना आप चाहते हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है, हाँ, हमारा कांटेक्ट नंबर आप लिख ले सकते हो eight zero five five nine six nine four five zero. हाँ, यहाँ पे आप मुझसे कांटेक्ट कर से हमसे जुड़ सकते हैं, रेगुलर क्लासेस ले सकते हो। Thank you.